दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं जुलाई का महीना चल रहा है जोतिश शास्त्र में कुंडली, नाम, आदी के जरिये से लोगों का भविश्व बताया जा सकता है कि उनका आने वाला समय कैसा रहेगा इसके साथ इस तरह के व्यक्ति के सुभाव के बारे में तिथी, महीना और नक्षुत्र के आधार पर भी जाना जा सकता है तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको जोतिश शास्त्रों के अनुसार जुलाई महीने में जन्मे लोगों का सुभाव कैसा होगा उसके बारे में हम बताने जा रहे हैं तो अगर आपका या आपके परिवार के किसी सदस्य का जन्म जुलाई की महीने में हुआ है तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा तो चलिए, शुरू करते हैं आज का वीडियो जोतिश शास्त्र के अनुसार हर व्यक्ति के जन्म के महीने से उसके सुभाव के बारे में बहुत कुछ पता लगाया जा सकता है वहीं अगर हम जुलाई में जन्मे लोगों की बात करें तो जुलाई में जन्मे लोग बहुत ही रहसेवादी और मूरी किस्म के धनी होते हैं इस महीने में जन्मे लोगों का सुभाव पल-पल में बदलता रहता है वहीं कब सामाने से अचानक गुस्सा हो जाएं इस पर कुछ भी नहीं कहा जा सकता लेकिन ये गुस्सा सिर्फ और सिर्फ एक पल के लिए होता है और बाद में ये पच्टाते हैं इसके साथ ही आपको बता दें कि जुलाई में जनमे लोग निराशा में भी आशा की किरन धून लेते हैं ये लोग काफी भावुक किस्म के होते हैं और ये पैसे से ज्यादा प्यार के प्रती संवेदनशील होते हैं इसके साथ ही आपको बता दें कि जुलाई मिजन में लोग अपने परिवार के साथ धार्मिक और मनुरंजन यात्रा करना पसंद करते हैं. इसके साथ ही ये लोग अपने परिवार वालों के लिए पूरी तरह समर्पित हैं. लेकिन अपने ही बातों को घर वालों के सामने नही जीवन जीने का एक अलग तरीका अपनाते हैं और काम करते समय हसी मजाग का महौल बनाए रखना इन्हे काफी पसंद होता है। और ये लोग शिक्षा के शेत्र में भी सफलता हासिल करते हैं लेकिन कभी कभार ये अपने आलत से के जलते खुद ही अपने लक्ष के रुकावट बन जाते हैं। करपाना बहुत मुश्किल होता है लेकिन ये गुस्सा सिर्फ और सिर्फ कुछ समय के लिए होता है और बाद में कुछ ऐसा बरताव करते हैं जैसे कुछ हुआ ही ना हो। वहीं अगर इस महीने में जन्मे लोगों की लव लाइफ के बारे में बात करें तो ये लोग भले ही गणित में कमजोर होते हैं लेकिन रिष्टों को बनाए रखने की गणित बखू भी जानते हैं। ये लोग अपने पार्टनर के प्रती बहुत ही जादा इमांदार और समर्पित सुभाव के होते हैं। ऐसे लोग अपने परिबार की स्वास्ते को लेकर बहुत जादा चिंतित रहते हैं लेकिन वो अपने स्वास्ते के प्रती बेहद लापरवा होते हैं। इसके साथ ही जुलाई में जन्में लोगों को हमेशा एक ही सला दी जाती है कि वो अपने चंचलता पर थोड़ा सा कंट्रोल करें और अपने लक्ष के प्रती फोकस रखें। इसी वज़े से दुनिया आपके कदमों में होगी।